किसी सांसत को सुनने के लिए लोग दीवाने हो जाते हैं तो कोई सांसत ऐसा भाशन देता है कि सभी को चौका कर रख देता है। हमारे एक ऐसे ही सांसत हैं अलमोडा के। अल्मोडा से लगता तीन बार के सांसत और केंद्र में सड़क परिवहन राज्यमाग राज्यमंत्री M.O.S. अजे टम्टा लोकसवा में मांसून सत्र के नौवे दिन प्रश्नकाल के दोरा ऐसा कह गए मानो अब देश भर में मंत्री साब की चर्चाय जोरो पर होने लगी हैं राजिस्तान के करौली धौलपुर से कांग्रेस सांसत भजनलाल जाटब ने मंत्री अजे टम्टा से एक सवाल पूछा उन्होंने कहा राश्यमार्ग घोशित करने का मापदंड क्या है इसका जवाब बड़ा ही अजीवों करीब था इसका जवाब देने के लिए सरकार की जो से सड़क परिवहन और राजमार्ग राज्यमंत्री अजे टम्टा खड़े हुए इस दोरान भजनलाल जाटब के सवाल का मंत्री अजे टम्टा कुछ और ही जवाब देने लगे इस पर स्पीकर ओम बिल्ला ने उन्हें दो बार सवाल बताया भी लिहाजा फिर भी जब वह उट पटंग जवाब देने लगे तो ओम बिल्ला ने उन्हें गुस्से में बैठा दिया अब आपको सुनवाते हैं वह पूरा भाशन मंत्री मोदे से पूछना चाहूँगा कि राष्टिय राजमार घोशित करने के आपके मापदंड क्या है हाँ तो मेरे संसद्य चेत्र के अंदर तीन तीर तिस्तल है और मुंबई एक्परेस बेसे पिनान से लेके महुआ महुआ से लेके करॉली और करॉली से कहला दे भी आ आप राष्टिय राजमार घोशित करने का विचार रखते हैं क्या आपके पीडबूडी मंति रहो ना जानते हो कैसे गोशित होता है इसलिए मामदंड पूछे मैंने मानिय अदिली मानिय अदिली हाँ बताए कि मानिय सदस जी ने महाराष्ट से संबंदित प्रस्ट अपने लोग सबाएं में जानकारी लिए अपने लोग सबाएं में जानकारी लिए और जो इन्होंने ने पूछा है कि राजमार घोशित करने की क्या नीती होती है महादे चूंकि एक मिनट चूंकि जिस प्रकार से दो हजार चौदा के अंदर मानिय अद्रग जी लगबग 91,281 मोटर एनच थे और मानि प्रदान मंत्री जी के कारिबार घ्रण करने के बाद एक अलाग 46,126 किलो मिटर एनच बना है दोस्तों आपने सुना अलमोडा लोकसवा के सांसत अजय टम्टा और मंत्री जी ऐसा जवाब दे वैठे अब उनका वीडियो शोशल मीडिया पर खूब वाइरल हो रहा है आप मंत्री अजय टम्टा के ऐसे जवाब देने के बारे में क्या सोचते हैं हमें कमेंट करके जरूर बताईएगा